Third aircraft carrier for India is absolutely necessary. Air power at sea is required here and now. तो नेवी के चीफ ने सरकार को ओपनली यहाँ पर कह दिया है और यहाँ पे इंडिकेट कर दिया है कि बहुत ही जल्द नेवी रखेगी एक formal proposal for India's third aircraft carrier. Reason यहाँ पे बहुत ही सिंपल है, चाइना के Aircraft Carrier लगातार बढ़ रहे हैं, उसके अलावा पाकिस्तान के पास सबमरीन्स बढ़ रही हैं, फ्रिगेट्स बढ़ रही हैं। रीजन में अपनी डोमिनेंस अगर बना के रखनी है तो इंडिया को चाहिए होगा एक third aircraft carrier by the end of 2030। Already आपको पता होगा कि इंडिया के पास है अभी के लिए एक Aircraft Carrier जो हमने परचेज किया है रशिया से, जिसका नाम है INS Vikramaditya. इसके बाद जो सेकंड Aircraft Carrier है ये इंडियन नेवी में इंडक्ट कर दिया जाएगा 2022 में। यहाँ पे आप देखेंगे INS Vikrant will be inducted in 2022। ये स्टेटमेंट है ईस्टर्न नेवल कमांड की। और जो तीसरा प्रपोज्ड Aircraft Carrier जिस पर बात चल रही है इसका नाम होगा INS Vishal. ये INS Vikrant के बाद दूसरा Aircraft Carrier होगा जो कंस्ट्रक्ट किया जाएगा इन इंडिया। मगर इस Aircraft Carrier को लेकर कॉस्ट एक मेजर इशू है। बताया जा रहा है कि टोटल कॉस्ट इसकी मिनिमम आएगी अराउंड 1.6 लाख करोड़ रुपीस, जो हमारे डिफेंस बजट का ही ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं 28 टू 30% है। सो डिस्कस करेंगे इस वीडियो में कि क्या इंडिया एक तीसरा Aircraft Carrier अफोर्ड कर सकता है या नहीं। और सिंस हम यहाँ पे बात कर रहे हैं Aircraft कैरियर्स की, तो एक क्वेश्चन आपसे पूछूंगा कि इनमें से कौन से कंट्री के पास अभी के लिए कोई भी ऑपरेशनल Aircraft Carrier नहीं है। आपके सामने ऑप्शंस हैं इटली, फ्रांस, यूके या फिर टर्की। नीचे कमेंट सेक्शन में आंसर करो, इसका सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। और आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप बाय कर सकते हैं Unacademy के कोर्सेज। ये होगा यहाँ पर ओरिजिनल प्राइस, ये पे मत कर देना। गो टू Unacademy इस ऐप या website, use the code PD10 और यहाँ पे आपको मिलेगा डिस्काउंटेड प्राइस। आप परचेज कर सकते हैं किसी भी एग्जाम का course, SSC, bank, IIT JEE, GATE, NEET, railways. Use the code PD10 and save money. Now इस टॉपिक की ग्रेविटी को समझने के लिए आपको जानना होगा कि इंडिया अपने डिफेंस बजट को इस वक्त किस तरीके से खर्च रहा है। वैसे आप अगर देखो तो इंडिया आज के समय दुनिया का तीसरा बड़ा, सबसे बड़ा डिफेंस स्पेंडर है आफ्टर यूएसए एंड चाइना। ये बताया है Stockholm International Peace Research Institute ने अपनी रिसेंट रिपोर्ट में। यहाँ पे आप देखेंगे ये कह रहे हैं इंडिया ने खर्चे हैं total 71.1 billion dollars in the last year. हालांकि जो अमाउंट ये लोग कोट कर रहे हैं ये इंडिया के एक्चुअल डिफेंस बजट से ज्यादा है। ये कह रहे हैं कि इंटेलिजेंस और बाकी और प्रोक्योरमेंट में इंडिया ने टोटल अराउंड 71 बिलियन डॉलर्स खर्च लिए हैं। अब यहाँ पे आप अगर देखो इस फाइनेंशियल ईयर का जो हमारा डिफेंस बजट है ये है four lakh seventy one thousand three hundred and seventy eight crore rupees. Total Bharat सरकार का जो एक्सपेंडिचर होगा इन द फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 ये है 30 लाख करोड़ के आसपास। अब इस डिफेंस बजट को आप अगर कन्वर्ट करोगे यूएस डॉलर में तो यहाँ पर आंकड़ा हमारे सामने आता है 65 बिलियन डॉलर्स, जो अपने आप में एक मैसिव अमाउंट है। मगर जब हम देखते हैं कि कैसे हम ये अमाउंट खर्चते हैं तो यहाँ पर कुछ कंसर्न होती है, क्योंकि ज़्यादातर जो यहाँ पर पैसा है ये हम खर्चते हैं सैलरीज या फिर पेंशन में। आप अगर पेंशन को ही देख लो तो हमने टोटल खर्चे हैं इस अमाउंट में से one lakh thirty three thousand crore rupees only on pension. मतलब कि जो टोटल डिफेंस बजट है इसका 28% तो चला गया सिर्फ पेंशन में। फिर उसके बाद सैलरीज भी हैं, और जब हम बात करते हैं डिफेंस मॉडर्नाइजेशन की तो उसके लिए बचते हैं रफली आप कह सकते हैं 1,20,000 करोड़ के आसपास। और फिर जो ये अमाउंट है इसको आप अगर डिस्ट्रीब्यूट करोगे army, air force, navy, DRDO में, तो यहाँ पर देखोगे नेवी को रफली मिलते हैं अराउंड 50,000 करोड़ रुपीस। तो क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि इतने लिमिटेड डिफेंस बजट के साथ हम किस तरीके से एक तीसरा Aircraft Carrier बनाएंगे और उसको मेंटेन करेंगे, क्योंकि Aircraft Carrier पहली बात तो किसी भी नेवी का कॉर्नर स्टोन होता है, सबसे पावरफुल यूनिट होता है। और ऑलरेडी आप अगर देखें तो इन द पास्ट इंडिया ने एयरक्राफ्ट कैरियर्स के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स पे किए हैं। जो हमारा Aircraft Carrier है विक्रमादित्य, ये हमने परचेज किया था रशिया से। इसका जो ओरिजिनल प्राइस था रशिया ने बताया था around nine hundred and seventy four million dollars. By the way ये Aircraft Carrier रशिया ने फ्रेशली बिल्ड नहीं किया था, ये इनका एक पुराना Aircraft Carrier था, इसको रिफर्बिश करके इन्होंने इंडिया को बेचा। तो जो इनिशियल कॉस्ट थी इसकी अंडर 1 बिलियन, ये बातचीत आगे बढ़ाते बढ़ाते ये पहुंच गई अराउंड 2.35 बिलियन डॉलर्स पर। अब देखो Aircraft Carrier ऐसा नहीं है कि आप बस खाली लोगे वहां पे आप एयरक्राफ्ट स्टेशन करोगे, क्योंकि बिना एयरक्राफ्ट के Aircraft Carrier यूजलेस है। तो हमने यहाँ पर फिर 45 मिग 29 के भी परचेज किए और ओवरऑल सारी जो मॉडिफिकेशंस हैं और अपग्रेडेशन है सबकी कॉस्ट अगर आप लगा लो तो ये Aircraft Carrier हमको पड़ा है 6 से लेकर 7 बिलियन डॉलर्स के आसपास का। इंडियन रुपीस में आप कह सकते हैं करीब 45,000 से लेकर 50,000 करोड़ के आसपास का। फिर अगर हम बात करें विक्रांत की, जो हम बना रहे हैं इंडिया में, ये काफी हद तक एक मॉडर्न Aircraft Carrier तो है, मगर ये बना है 5 साल लेट। ओरिजिनल प्लान ये था कि ये बन के तैयार हो जाएगा 2016-17 के आसपास, मगर मोस्ट प्रोबेबली ये इंडियन नेवी में इंडक्ट होगा 2022 में। और इसको भी जो बनाने की कॉस्ट है, यहाँ पर जो हम एयरक्राफ्ट स्टेशन करेंगे उस सब की कॉस्ट को आप अगर जोड़ दो तो ये Aircraft Carrier हमको पड़ा है 10 से लेकर 11 बिलियन डॉलर्स के आसपास का, करीब आप कह सकते हैं 80,000 करोड़ रुपए का। ना इसके बाद जो तीसरा Aircraft Carrier बनाने की बात चल रही है, इसमें देखो सिर्फ इसको बनाने में ही जो कॉस्ट आएगी it will be around 6 to 8 billion. इसका रीजन ये है कि INS Vishal, INS Vikramaditya और INS Vikrant से कई गुना ज़रा बड़ा होगा। इसका जो डिस्प्लेसमेंट वेट बताया जा रहा है it will be around 65,000 ton. ये प्रपोजल है, बाद में इसको कम ज़रा कर सकते हैं, that remains to be seen, मगर अभी के लिए बात चल रही है इसका डिस्प्लेसमेंट होगा 65,000 टन। इसको आप अगर कंपेयर करोगे आईएनएस विक्रमादित्य या फिर विक्रांत से, तो ये दोनों Aircraft Carrier हैं अराउंड 40 टू 45,000 डिस्प्लेसमेंट की रेंज में, तो इनसे काफी बड़ा होगा INS Vishal. और इसको बनाने में भी मोस्ट प्रॉब्ली टाइम लगेगा 10 से लेकर 14 साल। और जैसे मैंने आपको पहले बताया ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ एक Aircraft Carrier बिल्ड करोगे, उसके बाद आपको चाहिए यहाँ पर एयरक्राफ्ट, और एयरक्राफ्ट भी आपको चाहिए मॉडर्न एयरक्राफ्ट जो इस Aircraft Carrier को स्पेशल बनाए, इसको पावरफुल बनाए। तो मोस्ट प्रॉब्ली या तो हम यहाँ पर रफाल परचेज करेंगे फिर से, या फिर हो सकता है कि हम यूएस का एफ एटीन ई परचेज करें। और अगर करंट प्राइसेस में हम परचेज करते हैं ये 50 के आसपास, तो इसकी जो कॉस्ट है ये भी पड़ेगी अराउंड 16 टू 17 बिलियन। और बाय द वे जो भी नंबर्स यहाँ पे मैं कोट कर रहा हूँ, these are from a report by the Lowy Institute. यहाँ पे आप पढ़ पाएंगे third aircraft carrier for India budget versus necessity. ये ओरिजिनल आर्टिकल है, इसको आप पढ़ सकते हैं बाद में फॉर द फिगर्स। सो अगर हम इंडियन रुपीस में बात करें तो INS Vishal की जो कॉस्ट है ये वन लाख सिक्सटी थाउजेंड से लेकर 2 लाख करोड़ तक आ सकती है। मतलब कि जो करंट डिफेंस बजट है उसका अराउंड आप कह सकते हैं 40%। तो जेन्युइनली यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि सिंस हम आर्मी में भी बात कर रहे हैं कॉस्ट कटिंग की, ये बात चल रही है कि हो सकता है कि आर्मी का साइज छोटा किया जाएगा, रिक्रूटमेंट कम करी जाएगी, तो ऐसी स्थिति में क्या हम जेन्युइनली अफोर्ड कर सकते हैं एक तीसरा Aircraft Carrier? और इसका जो आंसर है ये बहुत ही डिफिकल्ट होगा। कहीं ना कहीं हमको जो हमारे डिफेंस एक्सपोर्ट्स हैं ये बढ़ाने होंगे, कई जगह और कॉस्ट कटिंग करनी होगी, तभी जो ये तीसरा Aircraft Carrier है हम बिल्ड कर पाएंगे। ना अगर हम चाइना को देखें जो इंडिया का मेन राइवल है इस रीजन में, तो चाइना के पास ऑलरेडी 2 Aircraft Carrier अवेलेबल हैं और एक और इनका जो Aircraft Carrier है यह अभी के लिए तैयार हो रहा है, it is undergoing sea trials. और इन्होंने प्लान किया है कि आने वाले कुछ सालों में ये 3 और Aircraft Carrier बिल्ड करेंगे। बताया जा रहा है कि 2035 के आसपास तक जब इंडियन नेवी में मोस्ट प्रॉब्ली INS Vishal आ चुका होगा, तब चाइना के पास 5 से लेकर 6 Aircraft Carrier होंगे, वेरास इंडिया के पास अगर आप INS Vishal को ऐड कर दें तो टोटल Aircraft Carrier होंगे 3। मगर क्वेश्चन यहाँ पर यह आता है कि क्या नेवी और गवर्नमेंट INS Vishal के इशू को लेकर एक एग्रीमेंट पे आ पाएंगी, क्योंकि अभी भी सरकार ये कोशिश कर रही है कि जो ये प्रोजेक्ट है थोड़ा सा और डिले हो जाए। INS Vishal के बारे में by the way Indian Navy hint दे रही है गवर्नमेंट को सिंस 2017, मगर गवर्नमेंट ने हमेशा से जो ये प्रपोजल है ये पोस्टपोन ही किया है। तो अब देखो इशू ये है कि या तो ये जो प्रोजेक्ट है हम जल्द से जल्द स्टार्ट करें, क्योंकि अगर हम ये जो इतना बड़ा अमाउंट है ये इन्वेस्ट करते हैं, 2 लाख करोड़ के आसपास इन्वेस्ट करते हैं, और उसके बाद जो ये Aircraft Carrier है ये बन के तैयार होता है 2040 के आसपास या फिर उससे भी लेट, तो ये हमारी नेवी को बेनिफिट नहीं करेगा, क्योंकि पॉसिबिलिटी है कि तब तक टेक्नोलॉजी में अपग्रेडेशन आए, नए टाइप के Aircraft Carrier आ जाएं। सो नीड ये है कि अगर ये जो Aircraft Carrier है नेवी के हिसाब से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, it is absolutely necessary for our defence, तो जल्दी से जल्दी ये जो प्रोजेक्ट है इसको स्टार्ट कर देना चाहिए, ताकि इंडियन नेवी को मोस्ट प्रॉब्ली 2030 या फिर 2032 के आसपास जो तीसरा Aircraft Carrier है ये मिल पाए, क्योंकि उसके बाद अगर ये डिले भी होता है, हम पैसे भी खर्चते हैं, so that will not serve India's interest. So वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि which of the following countries have no operational aircraft carriers as of November 2020। तो यहाँ पर जो सही आंसर है ये इटली बिल्कुल भी नहीं है। इटली के पास एक्चुअली 2 Aircraft Carrier हैं, फ्रांस के पास भी है, यूके के पास भी है Aircraft Carrier, मगर टर्की के पास as of now aircraft carrier है नहीं। मगर ये काम कर रही हैं एक Aircraft Carrier पर। ये एक छोटा Aircraft Carrier, एक मिनी Aircraft Carrier बिल्ड करेंगे बाय 2021 और इनकी नेवी में इंडक्ट हो जाएगा इन 2021। इसका नाम होगा टीसीजी अनादोलू। ये आज के समय काफी हद तक न्यूज़ पे भी है। इस पर फॉर्ब्स ने एक रिपोर्ट पब्लिश करी है कि टर्की का जो नया असॉल्ट कैरियर होगा ये ट्रांसफॉर्म कर देगा इनकी नेवी को। और एर्दोआन ने भी रिसेंटली ये कहा है कि टर्की आने वाले कुछ सालों में 3 Aircraft Carrier बिल्ड करेगा। So this is right now the end of the video. Thank you for listening and as always God bless you all.